किसान साथियों, ये हमारा एक महीना के लगभग पुराना वेस्ट डिकम्पोजर है। देखिए कितना अच्छा है और इसमें बड़ी भीनी भीनी खुशबू आ रही है और कुछ भी नहीं है। कुछ किसान भाई पूछते हैं कि हमारा ख़राब हो गया, ये हो गया। देखिए, ये कल भी मैंने एक किसान भाई को दिखाया था और अब हम इसका सैंपल लेंगे और इसमें ये पता करवाएंगे कि कितने परसेंट या कितनी मात्रा इसमें फास्फोरस जीवाणुओं की है और कितनी नाइट्रोजन वालों की है और कितनी पोटास वालों की है या कोई अन्य है। ये देखेंगे कि इसमें होता क्या है और ये हम सैंपल ले रहे हैं। ये हमने सैंपल ले लिया और अब हम इसको तुषार भाई की लैब में भेजेंगे और जहां पर वो टेस्ट करके हमें बताएंगे।
किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी और हम बात कर रहे हैं वेस्ट डिकम्पोजर के ऊपर। किसान साथियों, मुझे बहुत किसानों के फ़ोन आते हैं और वो ये पूछते हैं कि त्यागी जी, क्या आप इसका प्रयोग कर रहे हैं और इसके एक्चुअली में क्या फ़ायदे हैं और क्या इसका कल्चर हमें आपके यहाँ से मिल सकता है या हम अमेजन के यहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो आज मैं इसकी वास्तविकता से आपका परिचय कराऊंगा। किसान साथियों, काफ़ी दिनों से मेरे मन में एक सवाल था कि जो मैं प्रयोग कर रहा हूँ इसमें है क्या आखिरकार। आप सबको पता होगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी 197 नंबर, जिसका के लिंक भी ऊपर दिखाई दे रहा है। इस वीडियो में मैंने दो प्रकार से खाद बनाई थी और वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग मैं खाद बनाने में और सिंचाई के माध्यम से ज़मीन में देने में करता हूँ। इसके अलावा मैं इसका प्रयोग किसी और रूप में नहीं करता, मैंने बंद कर दिया है। इसके मुझे बहुत अच्छे परिणाम मिले हैं, लेकिन मैंने सोचा कि इसमें यह तो पता करें कि इसमें आखिरकार है क्या। मैंने इसका सैंपल लिया और भेज दिया तुषार भाई की लैब में। किसान साथियों, जब वहां से मुझे इसका परिणाम मिला, जो टेस्ट रिपोर्ट मिली, ये आप भी देख लीजिए। इसमें मुझे चार टाइप के बैक्टीरिया मिले। पहला था नाइट्रोजन सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया, दूसरा था फास्फोरस सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया और तीसरा था पोटास सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया और और चौथा एक मिला जिंक सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया।
किसान साथियों, ये बैक्टीरिया जो सोलुबलाइजिंग वर्ड मैं यूज कर रहा हूं, ये होते क्या है? आपने सुना होगा कि जब हम पौधों को खाद देते हैं तो काफ़ी मात्रा में खाद जो है ना, वहाँ पर जो तत्व होते हैं, जो नाइट्रोजन होती है, जो फास्फोरस होता है, जो पोटास होता है, वो हमारे पौधे को नहीं मिल पाता या वो नहीं ले पाता और ये ज़मीन में पड़ा रहता है। कुछ तत्व हमारे वातावरण में होते हैं। वातावरण से मेरा अर्थ है कि वह ज़मीन में भी हो सकते हैं, वो वायु में भी हो सकते हैं और वो पानी में भी हो सकते हैं, और जो आप खाद देते हैं वह उसमें भी हो सकते हैं। ये जीवाणु जो वेस्ट डिकम्पोजर के अंदर हैं, जिन्हें हम सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया कहते हैं, इनका कार्य होता है जो अघुलनशील तत्व पड़े हुए हैं। पौधा कभी भी अघुलनशील तत्वों को ग्रहण नहीं करता, उसे चाहिए घुलनशील तत्व। और ये जो सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया हैं, ये यही काम करते हैं कि जितने तत्व हमारे वातावरण में हैं जो अघुलनशील अवस्था में हैं, उनको घुलनशील अवस्था में लाकर पौधों को अवेलेबल कराता है। इसका अर्थ यह हुआ कि आपके पौधों को अगर आपके वातावरण में, जमीन में, पानी में और खाद में अगर अघुलनशील तत्व हैं तो ये उनको पौधे को उपलब्ध कराएगा और आपको बाहर से खाद कम देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर वह होंगे तो, अगर नहीं है तो फिर ये कोई काम नहीं कर सकता। ये सिर्फ नाइट्रोजन जो अधिकतर हमें वातावरण से यानी हवा से मिलती है, सिर्फ उसका काम करेगा। ये तो हुई एक बात। दूसरी बात यह हुई कि हमने पता किया कि इसके कितने जीवाणु हैं, तो आप देखिए वो मिले हमें दो गुणा दस की पावर आठ, यानी दो लाख करोड़। एक एम एल वेस्ट डिकम्पोजर में हमें मिले जीवाणु दो लाख करोड़। और जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं, जब हम खेत में इनको देते हैं, पानी के माध्यम से देते हैं या खाद में देते हैं, तो ये अपना कार्य शुरू कर देते हैं। वहाँ पर ये क्या कार्य करेंगे? आपने जो खेत के अवशेष हैं, जैसे पराली है, पराली क्यों गल जाती है? इन्हीं बैक्टीरिया के कारण। जो आपके गन्ने की पत्तियां पड़ी हैं या जो घास है जो आपने जब निराई गुड़ाई की है, जो सूखी घास मिलेगी, उन सबको डिकम्पोज करेंगे। ये ध्यान रख लीजिए, डिकम्पोज करेंगे यानी कि जो मृत अवस्था में जैव पदार्थ हैं, चाहे वो मनुष्य हैं, कीड़े हैं या आपकी वनस्पतिक हैं, उन सबको डिकम्पोस्ट करेगा, यानी कि खाद के रूप में परिवर्तित कर देगा। और जब ये खाद के रूप में परिवर्तित करता है तो हमें क्या मिलता है? एक तो मिलती है कार्बन, और एक इसके साथ मिलते हैं जो डीमिनरलाइजेशन प्रोसेस होता है, यानी जब उसका विघटन होता है, जब ये जीवाणु कार्य करते हैं तो जो हमें ये अपशिष्ट पदार्थ मिले, तो जब इनका अपघटन होता है, इनमें से जो मिनरल हैं यानी तत्व हैं वो बाहर निकलते हैं और जब ये बाहर निकलते हैं तो हमें कार्बन मिलता है और ये तत्व मिलते हैं और इन तत्वों को ये जो जीवाणु हैं ये पौधों को अवेलेबल कराते हैं। किसान साथियों, यहाँ एक सवाल और उठता है, लेकिन हम यह पता नहीं कर सके कि वो कौन से बैक्टीरिया और फंगस हैं जो इन पदार्थों को, जो मृत पदार्थ खेत में हैं या आपने जिनका खाद बना रहे हैं, वो कौन से हैं, क्योंकि यह प्रोसेस बहुत लंबा है और खर्चीला भी है और हम इसे अफोर्ड नहीं कर सके, हमारे पास वो सुविधाएं नहीं थी कि हम इनका पता कर सकें। लेकिन इसमें कुछ ऐसे बैक्टीरिया और फंगस अवश्य हैं जो इन पदार्थों को अपघटित करते हैं, ये हमने सिद्ध किया था अपने खाद वाले वीडियो से। मैं इसमें विश्वास नहीं करता कि किसी आदमी ने कुछ कह दिया और आप उसको मान लीजिए। आजकल वेस्ट डिकम्पोजर के बारे में बहुत चर्चाएं हैं, इवन के भारत सरकार ने इसको बंद भी कर दिया है, लेकिन फिर भी किसान प्रयोग कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ। लेकिन मुझे इसके दो फायदे बहुत अच्छी तरह मिले हैं। जब आप इसे ज़मीन में देते हैं तो जो मैं घास काटता रहता हूँ खेत की, बार बार उसे वहीं छोड़ देता हूँ, उसको ये अपघटित करता है और मेरी ज़मीन बहुत अच्छी भुरभुरी है और उसमें केचुए बहुत हैं। और जब मैं इससे खाद बनाता हूँ तो इससे उतनी ही उत्तम खाद बनती है जितनी कि केचुआ के हिसाब से। जो केचुआ से खाद बनाते हैं समय भी अधिक लगता है, पैसा भी अधिक लगता है, लेकिन गुणवत्ता उसकी उतनी ही होती है जितनी कि मैं इसमें वेस्ट डिकम्पोजर में सरसों की खली और गुड़ डालकर बनाता हूँ। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रेजेंटेशन कि वेस्ट डिकम्पोजर आपको प्रयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए या इसके क्या फ़ायदे हैं। मैंने इससे जो एक जो सूक्ष्म तत्व है वो भी बनाए थे, वो भी प्रयोग किया, लेकिन मुझे लगा कि इसमें खर्चा बहुत है, समय बहुत लगता है और धीरे-धीरे मुझे इस बात का ज्ञान हुआ कि सूक्ष्म तत्व बहुत कम मात्रा में चाहिए, उन्हें आप बाज़ार से खरीद कर भी, जो कि काफ़ी कार्बनिक फॉर्म में भी मिलते हैं, यानी कि जैविक फॉर्म में भी मिलते हैं, बाज़ार से खरीद कर लगा सकते हैं। लेकिन खाद के बिना आप खेती लगभग असंभव है, इसलिए खाद का प्रयोग करिए और इस पर एक विस्तृत वीडियो लेकर मैं आपके सामने आऊँगा और ये बताऊँगा कि खाद और ह्यूमस में क्या अंतर है और किस प्रकार खाद हमारे पौधों के लिए एक अच्छा कार्य करती है। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।